आज हम ना mba और llb के बीच के में डिफरेंस देखेंगे और डिफरेंस में सिर्फ बेसिक डिफरेंस नहीं देखेंगे जो बाकी Youtube वीडियोस में आपको नॉर्मली मिल जाते हैं। हम ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे कि mba और llb में एक्चुअल में प्रैक्टिकल रियल लाइफ में क्या डिफरेंस आता है, इनकी डेफिनेशंस में क्या डिफरेंस है, फीस स्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस है, उन सारी चीज़ों के बारे में बात नहीं करेंगे। प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन क्या होती है उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ना सबसे पहले मैं इस तरीके से डिफाइन करूँगा कि आप एग्जिस्टिंग क्या हैं या आप आगे क्या प्लान कर रहे हैं। मतलब आप जॉब में हैं या अपनी प्रैक्टिस में हैं, ठीक है। प्रैक्टिस इन द सेंस कि आप taxation का अपना वर्क कर रहे हैं या प्लान कर रहे हैं या जॉब में अपना प्लान कर रहे हैं। अब जॉब में बात आती है कि जॉब में या तो आप अकाउंटिंग से रिलेटेड या किसी और फील्ड में हैं, ठीक है, अकाउंटिंग एंड अदर, डन है। सेकंड आता है कि आप taxation के किसी फील्ड में हैं, आप क्या हैं, जॉब में हैं और taxation के किसी जो आपकी प्रोफाइल है वो taxation से रिलेटेड है। दोनों ही केस में मैटर अलग-अलग करेगा कि आपके लिए क्या बेटर है। अगर आप अकाउंटिंग की फील्ड में हैं या किसी और फील्ड में हैं तो आपके लिए mba गुड ऑप्शन है। इसका रीज़न क्या है, mba का मतलब है आपके मास्टर्स है किसमें, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, मतलब ये ना मैनेजरियल है, एम मतलब मैनेजमेंट, तो ये मैनेजरियल वर्क है। तो यहाँ पे जो मेन आपको चीज़ें सिखाई जाती हैं वो किससे रिलेटेड सिखाई जाती हैं, मैनेजमेंट से रिलेटेड सिखाई जाती हैं कि मैनेज कैसे करना है अपनी टीम को या जिस भी फील्ड में आप मैनेजमेंट में सीख रहे हैं। तो यहाँ पे बेनिफिट क्या है कि यहाँ पे आपको ना taxation से रिलेटेड बेनिफिट नहीं है, आपको बेनिफिट है mba सीख के, सो that कि आप अपनी, अ, जो प्रोफाइल है या जो आपकी जॉब है आप उसमें इंक्रीमेंट पा पाएँ और मैनेजरियल लेवल पे अप्लाई कर पाएँ, ठीक है। क्योंकि आप देखेंगे ना जितनी भी मैनेजमेंट लेवल की जॉब्स होती हैं वहाँ पे mba की रिक्वायरमेंट नॉर्मली ज़्यादा देखने को मिलती है। अब बात आती है कि आप taxation वाले फील्ड में हैं। Taxation फील्ड में मतलब जैसे कि आप जीएसटी इनकम टैक्स से ज़्यादा डील करते हो या फिर आप कंपनी सेक्रेटरी हो गए, जैसे लीगल वाला पार्ट हो गया, कंपनी लॉ से रिलेटेड ज़्यादा चीज़ें में डील करते हैं, तो इन दैट केस आपके लिए llb बेटर ऑप्शन है, ठीक है। llb क्यों? llb किस फील्ड में? Taxation के फील्ड में अगर मैं कहता हूँ तो यहाँ पे हम llb जो कंसिडर करने वाले हैं वो टैक्स से ही रिलेटेड बात करेंगे, जो आपके क्रिमिनल या बाकी चीज़ों से रिलेटेड है उस पर मैं जनरली इसमें, अ, डिस्कस नहीं करूँगा। तो llb अगर आप करते हो तो बेनिफिट क्या है कि यहाँ पे ना आपको एक स्पेशलाइजेशन मिल जाएगी taxation के पार्ट में। तो मान के चलिए कि फॉर एग्जांपल आपने, अ, सर्टिफिकेशन कोर्सेज किए हैं, ठीक है, आपने चाहे हमारे जीएसटी इनकम टैक्स के सर्टिफिकेशन कोर्सेज किए हैं या ए टू जेड कहीं से भी आपने चीज़ों को सीखा है, taxation के फील्ड में है, तो आपको llb की अगर नॉलेज होगी, आपके पास डिग्री होगी, तो वो आपको एक बेटर रिकॉग्निशन देगी इंडस्ट्री में, ठीक है। तो आप अपने taxation फील्ड में ज़्यादा अच्छे से ग्रो कर पाओगे। अगर आप प्रैक्टिस में, मैं mba के ऊपर एक पॉइंट और अभी इंपॉर्टेंट मैटर डिस्कस करूंगा। अगर आप प्रैक्टिस में हैं तो मैं आपको llb ही रिकमेंड करूंगा। llb भी किसमें, taxation के अंदर, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ऐसा कुछ नहीं है कि कंपलसरी है। अगर आप अपनी taxation की प्रैक्टिस कर रहे हो और आप ग्रेजुएट हो या ट्वेल्थ पास आउट हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जैसे जो सर्टिफिकेशन कोर्सेज है कोई भी कर सकता है। मैं आप सबको हमेशा ये सिखाता हूँ कि आप और स्टूडेंट्स हैं जो उसको ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स भी जो डायरेक्टली ये सर्टिफिकेशन कोर्सेज करके अपना मतलब थाउजेंड्स एंड लैक्स में अर्निंग कर रहे हैं, लैक्स में उनकी अर्निंग हो रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आप और ज़्यादा अपनी स्किल्स को ग्रो करना चाहते हो या एक डिग्री भी आप चाहते हो तो then आप llb को कंसीडर कर सकते हो। llb से क्या होगा, आप एडवोकेसी की भी डिग्री आपके पास मिल जाएगी, तो एक थोड़ा सा बेटर रिकॉग्निशन मिलता है कि हाँ एक आप एडवोकेट भी हैं जो taxation में, तो जो कस्टमर है थोड़ा सा आपको बेटर उस चीज़ में प्रेफर करते हैं। तो यहाँ पे llb आपके लिए बेनिफिशियल है, क्योंकि mba फिर वही चीज़ हो जाती है कि मैनेजमेंट से रिलेटेड हो गया, और मैनेजमेंट का तो अभी आपको कुछ करना ही नहीं क्योंकि आप प्रैक्टिस में हो। अब mba की बात समझते हैं। mba की फ़ीस नॉर्मली हाई होती है, जो फीस है ना इसकी, ये नॉर्मली हाई फीस होती है, क्योंकि mba आप किसी नॉर्मल कॉलेज से कर रहे हो, जो वेल नॉन कॉलेज नहीं है उससे आप कर रहे हो, तो ये आपको सिर्फ एक डिग्री दे देगा, बट एक्चुअल में इसकी वैल्यू ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि mba में ना मैटर ये करता है कि आपके पास स्किल्स कैसी हैं मैनेजमेंट की। वहाँ पे आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी से ज़्यादा प्रैक्टिकल क्लैरिटी मैटर करती है। जबकि लॉ वाले पार्ट में, जैसे मैं llb के बारे में आपको कह रहा था या किसी उसमें, वहाँ पे प्रैक्टिकल के साथ साथ आपको लीगल पॉइंट ऑफ व्यू भी मैटर करता है। तो llb अगर आप किसी नॉर्मल कॉलेज से भी कर रहे हैं तो भी ओके रहता है, जबकि mba बेटर होता है कि आप किसी वेल नॉन रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज से करें। अब एक केस ये आता है कि सर जो वेल नॉन है उनसे हम नहीं कर पाते ए टू जेड, किसी भी रीज़न से वहाँ पे आपका एंट्रेंस क्लियर नहीं हो रहा है, एडमिशन नहीं हो पा रहा है, या फीस उनकी हाई है, आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे, कुछ भी ऐसा रीज़न होता है, तो आप क्या करिए, आप जिस भी फील्ड में हैं, अगर आप अकाउंटिंग फील्ड में हैं तो आप यहाँ पे अपनी स्किल्स को अच्छे से डेवलप करो। किस चीज़ में? अकाउंटिंग और taxation की स्किल्स को आप डेवलप करो। इसके बेस पे ही आपकी सैलरी बहुत ग्रो करती है, डिपेंड आप किस स्टेज पे हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो हमारे taxation और अकाउंटिंग के कोर्स करके ना, तो ये कोर्स करने के बाद उनकी सैलरी मतलब ऐसा है कि थ्री टाइम्स तक भी ग्रो करी है, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि आप की एग्जिस्टिंग सैलरी क्या है, आपको कितनी नॉलेज है उन चीज़ों पे। तो बेस्ट है, या किसी और फील्ड में हो, आप अकाउंटिंग फील्ड में नहीं हो तो आप जिस भी फील्ड में हो उसकी स्किल्स पे वर्क करो, ठीक है, उसकी स्किल्स पे वर्क करो, उसके सर्टिफिकेशन कोर्सेज गेन करो, वो लो कॉस्ट में आपको प्रैक्टिकल रियल नॉलेज आपको मिलेगी, वो आपके लिए फुली बेनिफिशियल होंगे। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करना, I will try my best कि मैं आपको उस चीज़ पे रिवर्ट कर पाऊँ, ठीक है। Bye bye.